जमाना बदल गया है, जिन्दकी बदल गई है हमारी उम्र के लोग याद करें कैसे बेकार के रिष्टों और बंदुनों में उजह रहते थे हम लोग बाप के चेहरे में इश्वर देखते थे हम माँ के चन्नों में सुर्ट दिखाई देता था लेकिन अब लोग समझधार हो गए है आज की पीड़ी बड़ी होश्यार और प्रैक्टिकल हो गई है उनके लिए हर रिष्टा एक सीड़ी के दाएं जिस पर पाँ रख करके वो आगे निकल जाते है और जब उस सीड़ी का कोई इस्तमान नहीं रहता है तो उसे घर के टूटे कुर्सी मेज टूटे भूटे भरतन भड़े पुराने कपड़े कल के एक बार की तरह रद्धी समझ कर किसी कबार खाने पर फेट दे थे लेकिन जिन्दकी सीड़ी कितना उपर नहीं जाती है जिन्दकी पेड कितना उखती है माबाप किसी सीड़ी के पहले पायदान नहीं होते माबाप जिन्दकी के पेड की चड़ है पेड कितना ही बड़ा क्यूं नहीं हो जाए कितना ही हरा भरा क्यूं नहीं हो जाए जड़ काटने से वो हरा भरा नहीं रह सकता इसलिए आज बड़ी विनम्रता और आदर से मैं पूछता हूँ कि जिन बच्चों की खुशियों के लिए एक बाप अपनी मेहनत की पाई पाई हस्ते हस्ते उन पर खर्च कर देता है वही बच्चे जब बाप की आँखें धुंदली हो जाती है तो उन्हें कत्रा भर रोशन देने से क्यों कत्रा दे एक बाप अगर अपने बेटी की जिन्दगी का पहला कदम उठाने में उसकी मदद कर सकता है तो वही बेटा अपने बाप के आखरी कदम उठाने में उसे सारा क्यों नहीं दे सकता सिंदगी भर अपने बच्चों बर खुशयां लुठाने वाले माबाप को किस चुर्म में आसुओं और तनाई की सबसा सुना दी जाती है अगर वो हमें प्यार दे नहीं सकते तो उन्हें हमसे हमारा प्यार चीने का अधिकार किस ने दिया क्या समझते हैं ये बच्चे कि जिन माबाप को प्यार के बंधन में बांध कर भगवान ने एक किया है उन्हें वो दो हिस्सों में बाटकर अलग-अलग तरपने के लिए छोड़ सकते हैं क्या इसी दिन के लिए इनसान उलाद मांगता है इसी दिन के लिए अलाद शायद ये भूल रही हैं कि जो हमारा आज है वो कल उनका होगा अगर आज हम भूड हैं तो कल वो भी भूड होंगे जो सवाल आज हम कर रहे हैं वो इस सवाल कल वो पूछेंगे